हालो एब्रिवन आज एक 700 स्पेशल वीडियो बनाते हैं आज जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूं वो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है जो भी लैप्टॉप डेक्स्टॉप का फिल्ड में वर्क करते हों ठीक है वो ये वीडियो थोरा सा टाइम लेके देख मैं जो आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं वो आप जब तक पीड कोई क्लासेस पे आप नहीं जोइन कर लोगे तब तक वो किसी के किधर से भी आप सीखने ही सकते हो ठीक है वो आपको सिखाएगा नहीं बिकाज वो चीजी ऐसा है ठीक है यह जो इन्फॉर्मेशन है ये आपको free में तो नहीं मिलने वाला है तो आज ये वीडियो में मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ठीक है इस वीडियो में आपका पूरा laptop desktop motherboard repairing का जो perspective था आपका ठीक है वो change होने वाला है ये आपको मैं guarantee दे सकता हूँ आप मुझे थोड़ा सा time दे दो आज ये वीडियो long बनेगा देखो पहला 600 subscriber पर मैंने वीडियो बनाया था जो वीडियो था voltage sequence of desktop motherboard जो भी हमारा voltage बगरा बनता है किधर पर बनता है ये information था उस पर ही इतना अप लोग comment, like और इतना views आया, मुझे लगा एक laptop के उपर और उसके controlling signal के उपर, मैंने community में भी एक quiz रखा था, तो बहुत सारे लोगों ने उधर पर लिखा था yes, आप मेरे से आप जानना चाहते हो laptop का power sequence कैसे बनता है, क्या-क्या बनता है, तो ये जो वीडियो है, ये ऐसा मत समझना जो laptop repairing जो करता है उनके लिए ही स्रिफ important है जो desktop repairing है उनके लिए भी important है because desktop repairing बहुत easy है, आप अगर laptop के जगा पे laptop से आप compare करोगे but अगर आप थोड़ा सा आप इसका जो actual knowledge है अगर आपको वो knowledge मिल जाएगा, तो laptop repairing ही repairing V बहुत easy है, ठीक है जैसे हमारा desktop repairing है, ठीक है तो thank you, first of all 700 subscriber पे, आप थोड़ा साथ, चाए काफी लेके बैठ जाओ, टाइम लगने वाला है इस वीडियो में, मैं everything explain करने वाला हूँ अब के लिए मैं पूरा note तयार करके, बैठा हूँ ठीक है, देख सकते हो 3-4 pages के notes है, और इसमें every information आपको मिलेगा laptop के बारे में, because यह laptop का voltage sequence है, देखो जो वीडियो मैंने बनाया था, generation wise voltage का, देखो, यह वो ऐसा नहीं है, ठीक है 100% आप उसे इससे compare मत करो because जो वीडियो मैं उधर पे दिया था, उससे जो जो voltages बनता है बोड में जो अगर आपका 6-7 generation का desktop का बोड है, उसमें अगर 10 voltages बनता है, ठीक है 110 और 110 6-7 generation सपोट करता है ठीक है, और 3-10 जो भी अपकालो, 9-8 generation laptop में भी ऐसा ही है, ठीक है voltages बरता नहीं है, बड़ उधर पे conversion का ज़ादा खेल रहता है, ओके conversion का ज़ादा खेल रहता है और थोरा सा जो controlling है, जो ICs बगेरा, हमारा regulator बगेरा है वो IOS से सब कुछ control होता है, और controlling थोरा क्या बोलूं मैं controlling थोरा organized way में होता है ठीक है, ऐसा नहीं सब कुछ एक स्याद बन जाता है, ठीक है हमारा desktop में बहुत कुछ ऐसा है, जो laptop के comparison में बहुत easy है ठीक है, बड़ laptop बहुत complicated है, बड़ जो भी भाई ये समझते हो, laptop आपसे नहीं होता है, और आप क्या check करोगे, कौन सा case में क्या होता है, ठीक है बहुत सारे लोग, no display में फसते हो, बहुत सारे लोग, no power में फसते हो, और बहुत सारे लोग, no low MpR consumption, ओके कम MpR का consumption समझो, एक board को चलने के लिए, आपका 700-800 MpR का consumption minimum है आपका board 100-200 पे stuck हो रहा है, तो ऐसा वाला जो भी problem बगेरा आता है उसमें हम लोग, बहुत दिमाग लगाना पड़ता है उसमें क्या होगा, तो उसे आपके ऐसे step by step check करोगे तो ये वीडियो प्रोपर ली उसके उपर होने वाला है, ठीक है एक second रूग जाओ sorry, एक phone आगया था तो मैं जो बोलना चाता था जो ऐसा वाला जो भी case पे laptop के case में आप फास्ते हो तो ये सब आप इस वीडियो अगर अच्छे सो देख लोगे तो आप लोग easily वो सब को checking कर सकते हैं, वो सब को find out कर सकते हो, कौन सा problem के बज़े से वो हो रहा है, ठीक है तो मैं इधर पे सब कुछ cover करने वाला हूँ, तो चल वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है तो मेरा जो note है आज का, वो थोड़ा long है और जो भी भाई, इसके पहले भी मिझे दो तीन भाईोंने comment वगरा किया था, ठीक है मैं यह सब को एक PDF में convert करके, आपको दे दूँगा, ठीक है डिस्क्रिप्शन में Google लिंक रहेगा, उधर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है तो, I think मेरा कैमेरा में everything आ रहा है, प्रॉपर है, ठीक है चलो, चलो करते हैं तो यह मैं जो बताना चाहता हूँ इस वीडियो के शुरू में आप यह वीडियो अच्छे से देखो आपका अगर आपको एक बार मैं समझ में नहीं आता है, तो दो बार देख लो ठीक है, विकॉज यह वीडियो आपके लिए गेम चेंजिंग होने बार है, ठीक है, मैं यह आपको वादे से बता सकते हो अगर आप यह वीडियो को अच्छे से समझ लोगे ठीक है, आप मुझे थोड़ा टाइम दे दो, मैं आपको समझा दूँगा ठीक है, वो मेरा जिम्मेदारी है आपको समझाना वो मैं आपको कर दूँगा आप जस मुझे थोड़ा टाइम दो ठीक है, इधर पर जितना टाइम का वीडियो बन रहा है, इसे पूरा देखने की कोशिश करो नहीं तो यह टॉपिक अगर आपसे मिस हो जाएगा, आप समझोगे बहुती बरा वीडियो है, आपका टाइम नहीं है आप राइट नाओ नहीं देख सकते है ठीक है, जब टाइम होगा तब यह से आपको देखना है नहीं तो क्या होगा आप डिक्स्टप हो लैप्टप हो रिपेरिंग में आपको बहुत स्ट्रागेलिंग जेलना परेगा ठीक है, आप इवेंच्वली सिख ही जाओगे, ठीक है आप टाइम देते रहो दे दो पांच-साथ साल आपको सिख तो जरूर आप जाओगे ठीक है, वो तो मेरा गैरेंटी है, ठीक है बट यह वीडियो का जो आपको सिख आपको करता हूं आपको कुछ जादा देने के लिए जो आपको मिल रहा है यूट्यूब में उससे जादा देने के लिए तो यह मेरा वही एक ट्राइ है ठीक है, चलो, वीडियो आप शूरू करते है बहुत इंटरेक्शन हो गया तो laptop का voltage sequence में आप अगर देखोगे मैं इस पार्ट को लेके start करता हूँ हम लोग बहुत time हमने देखा है laptop के board में schematic में बहुत time लिखा होता है एस जीरो का sequence ठीक है एस जीरो एस फाइव एस थ्री तो यह सब voltage का एक पार्ट है ओके आप समझ लो एस का मतलब है slip समझ विलो ना actually यही मतलब होता है इस का मतलब है slip तो slip 5 एस हाइब हम लोग ज्यादा तर टाइम क्या बोलते है हमारा जो motherboard में standby section होता है तीन पांच का section ओके laptop का तीन पांच का section के लिए जो coil में voltage बनता है always वाला voltage वह पांच और तीन का always को हम लोग बोलते है s5 का signal s5 मतलब वह slip वह सोया हुआ है system ओके वह slipping पे है पांच नंबर stage में slipping कर रहा है तो आपको धीरे धीरे उठाना परेगा last अगर यह देखो कि इधर पर s5 है इधर पर s3 और s4 है because इसे s4 भी sometime बोला जाता है s3 भी बोला जाता है उसके बाद s0 है s0 का supply मतलब वह सो नहीं रहा है ठीक है ऐसे यह board पर लिखा होता है और पहला जो stage है जब आपका LDO just present है board में और आपका RTC brand है उसे बोला जाता है g3 का stage ठीक है तो stage अपने थोड़ा सा समझ लिया अप लोग थोड़ा close आजाओ अब धीरे धीरे मैं चालू करता हूं मैंने stages लिखा है middle में एक line खीचा है इसका मतलब यह पहला stage बनेगा उसके बाद ही यह बनेगा पहले यह नहीं बनेगा इसको छोड़ के ठीक है ऐसा concept है तो देखो बन तो जाएगा यह 19 वोल्ट का पावा है अगर नहीं प्रेजनों का फिर भी यह बन जाएगा इसके बाद वाला नहीं बनेगा बट अगर आपको बोट को चलाना है तो आपको पहले यह से ही चाहिए ठीक है जो भी हो जाए तो हम लोग इधर पर अच्छे से मैंने राइट डाउन करके रखाया आपके लिए तो अब थोरा साथ देख लो देखो लैपटॉप का वोल्टेज सिक्वेंस जी थ्री स्टेज में है जी थ्री स्टेज ओके जिसमें स्रिफ हमारा आर्टीसी प्रेजन्ट है आर्टीसी पह से पावर सोर्स होता है एक होता है अमारा बैटरी का पावर सोर्स और एक होता है वी इन का पावर सोर्स वी इन का मतलम 19 वोल्ट का पावर सोर्स जब आपका बैटरी भी ओपन है आपका वी इन भी ओपन है तब भी यह वोल्टेज बन रहा होगा आपके वोल्ट में ओके व होना चाहिए ठीक है RTC का सेल में जो हमारा कोईन सेल होता है यह वाला कोईन सेल ठीक है इसमें 3.3 चाहिए उधर से हम लोग देखेंगे चार सिगनल तीन सिगनल एक फ्रिक्वेंसी इधर पर बनेगा RTC हैश RTC RST हैश उसके बाद बनेगा SRTC हैश एक ही साथ बन जाएगा एक्च्वेली यह जो विसी सी का लाइन है इसके साथ 20-30 किलो ओम का राइस्टेंस लगा के PCH को डायरेक्ली प्रोवैट किया जाता है ठीक है RTC SRTC इंट्रूडर यह तीन सिगनल वोल्टेज मिलेगा 3.3 वोल्ट ओके और विसी सी का वोल्टेज जो भी वोल्टेज आवे लेवल है हमारा कॉइन सेल में ओके और उसके बाद में हमारा बनेगा 3.32.768 किलो हर्स का क्रिस्टल का फ्रिक्वेंसी तो यह बहुत जरूरी है बनना आपका ट्रिगरिंग के लिए अगर आपका बोर्ड में ट्रिगरिंग का इस्जू है 19V आपका present है आपका जो board है वो triggering नहीं कर रहा है तो आपको ये part देखना है और एक case में ये part को आपको देखना है वो बाद में जब आएगा वो case तब मैं बताऊँगा ठीक है next stage में आपका जो मेरा जो power start है वो next stage से शुरू होता है बैटरी को आप छोड़ दो आप 19V से आपको checking करना चालू करो ठीक है प्लास 19V है इसे बोला है ताई power SRC ठीक है ये power जो SRC है ये fast voltage बनेगा आमारा adapter से charging IC verification the verification नहीं ये वेरिफाइंग होगा charging IC verify the 19V verification लिखा है वेरिफाइंग नहीं है verify the 19V है इसका मतलब है हमारा charging IC है वो 19V को verify करता है अगर आप जादा voltage दे दोगे low voltage दे दोगे और अगर आपका कोई adapter में कोई problem है तो वो 19V board में नहीं जाएगा charger का verification जो है वो IC करेगा उसके बाद अगर उसका properties everything okay रहा ठीक है उसके बाद हमारा 19V पूरे motherboard में spread हो जाएगा ठीक है उसके बाद हमारा आता है step down का section अभी मैं इसे थोड़ा open कर लेता हूँ ठीक है विकॉज ये अभी इसके साथ connected होने वाला है ठीक है तो इधर पे मैंने line खीचा है ठीक है every line stages भी लिख चुका हूँ मैंने ठीक है तो पहले जो RTC के लिए जो मैंने लिखा है यह है controlling signals कैसे control होता है क्या होता है इधर पे सब कुछ है stage 1 पे जब मेरा RTC मेरा यह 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 बनना चाहिए उसके लिए हमारा जो main schematic है वह मैंने थोड़ा सा draw किया है लिखा है 3.3 RTC voltage is created by RTC cell and 3 volt LDO 3 volt LDO कब बनेगा जब हमारा 19 volt है वह present हो जाएगा उसके बात step down के लिए हमारा LDO generate हो जाएगा step down में 19 volt जाएगा अगर उसका enable requirement है तो enable होगा उसके बाद LDO generate हो जाएगा हमारा step down के लिए बहुत सारा ICs है दो आपको requirement always check करना है step down में sometime होता है LDO के लिए LDO enable और sometime होता है LDO के लिए कुछ भी नहीं रहता है जब कुछ भी नहीं रहेगा तब 19 present होगा उसके साथ ही हमारा 3 plus का LDO बन जाएगा तो जो यह LDO है यह और 3 volt cell का voltage हमारा एक double diode में जाता है इसका जो delta voltage है delta मतलब इसका जो higher voltage है अगर बैटरी में 3 volt है LDO में 3.3 है तो 3.3.7 volt drop होके इसे आपको धियान रखना है यह हमारा एक diode है diode का voltage drop होता है अगर forward bias में वह current को pass करेगा 0.7 का voltage drop देगा तो voltage drop होके इधर पे मिलेगा हमारा RTC VCC यह RTC VCC है जो 3.3 volt है तो RTC VCC तो RTC VCC बन नहीं रहा है तो आपको देखना होगा इधर यह दोनों से एक को present होना ही है जब board में 19 volt नहीं होगा यह नहीं होगा तब आपका RTC cell से यह डायोट से पास होके आपको PCH में यह सभी चला जाएगा और अगर आपका board में 19 volt बन चुका है आपका battery open है फिर भी LDO से यह RTC बनाएगा तो इधर वे कोई भी condition हो board में RTC section बनना ही चाहिए ओके तो यह हो गया हमारा पहला stage इसका controlling यह हमारा finally outputs second stage पे हम लोग जाते है 19 volt power SRC इसे बोला जाता है 19 volt power SRC B plus ठीक है ऐसा कुछ V in भी बोला जाता है sometime तो यह इधर पे मैंने लिखा है stage 2 plus 19 volt into the first MOSFET then second MOSFET and then current sense resistance register इहां पे एक structure बना होता है पहला MOSFET लगा होता है आप समझ लो यह मेरा यह मेरा पहला MOSFET है 19 volt इधर से आएगा asset इधर से इंटर करेगा अगर charging IC देखेगा charging IC ही इसे control करता है पहले इसे पूरा sentence को मैं पढ़ रहता हूं उसके बाद मैं आपको बताता हूं तो मैंने बोला 19 volt into the first MOSFET वो घुसेगा उसके बाद then second MOSFET पे जाएगा उसके बाद current sensing resistor पे जाएगा तो एक नंबर और दो नंबर जो MOSFET है वो control by the charging IC verify the charger जब charger को verify कर लेगा उसका voltage current जब accurately उसे मिल जाएगा charging IC requirement complete हो जाएगा तब वो हमारा first MOSFET and second MOSFET को on करके power को just pass कर देगा तो यह मेरा 19V है ऐसे अब charger रिंजेट किये तो 19V रिधर पे आ गया इसका gate और इसका gate यह हमारा दो MOSFET है इसका gate और इसका gate connected है हमारा किसके साथ हमारा IC के साथ charging IC है charging IC क्या करेगा इसे on करेगा इसे on करेगा उसके बाद एक छोटा register लगा होता है एकदाम low value का उसके बाद से हमारा 19V पूरा motherboard में travel करेगा ठीक है मैं दिखा दूंगा board में वह हमारा V-In का section तो V-In का section और step-down का section जो है वह सबसे जादा खराब होता है सबसे जादा board में खराब होता है no power की cases में हम लोग 99% देखते है RTC नहीं बन रहा है और V-In missing है और हमारा 3-5 का section में कोई problem है तो 3-5 तो इसके बाद है उसे अब छोड़ो 19V को pass करने के लिए अगर pass उसे properly आपका board में 19V बनाना है तो आपका first MOSFET second MOSFET switching कराना जरूरी है वह जो switching है वह जो controlled है वह होता है हमारा charging IC के पास तो charging IC actually दो part को वह control करता है एक है charging, battery charging और 2 है V in का अंदर जाना V in का मतलब जो voltage in है हमारा 19V उसे अंदर pass कराना हमारा full motherboard के लिए जब भी हमारा power SRC जो मैंने इधर पे लिखा है वह रेजिस्टर के point पे जब भी हमारा वह पहला रेजिस्टर जो इसका first MOSFET, second MOSFET third number पे हमारा register लगा होता है उसके बात से हमारा पूरा board में travel करता है 19V तो 19V का section हो गया अगर आपका 19V है हो गया आपका बन गया उसके तुरंद बाद वह voltage चला जाएगा हमारा step-downs every ices में पूरा motherboard में पूरा spirit कर जाएगा अभी just power on होगा step-down section stage number 3 step-down section step-down section यह क्या है यह है तीन और 5V का हमारा supplies तो 3 और 5V का जो IC है उसे हम लोग step-down IC बोलते है step-down का मतलब actually step-down होता है हमारे transformer electrically में step-down होता है step-up step-down transformer दो टाइप का step-down क्यों बोल रहा है वह आप operating voltage जो हमारा motherboard है उसमें हमारा 3.3 और 5V से है पूरा motherboard चलता है तो वह वोल्टेज पे वह stepping-down करके लेके आएगा इसके लिए उसका नाम है step-down section वह section उसके बाद active होगा तो 19V के बाद में तो step-down section में भी आपका दो voltage बनेगा एक है LDO voltage LDO का मतलब है low drop-out voltage इसका मतलब यह तो हमारा motherboard है जो sleeping condition पे है वह sleeping condition का एगदम beginner जो stage है उसमें perform करेगा जब भी आपका motherboard में RTC लगा हुआ है आपका RTC OK है RTC cell लगा है अब कोई भी charger और battery अगर connect कर लोगे आपके motherboard के साथ तो motherboard में 3.3 LDO बनना ही चाहिए because वही LDO हमारा power button पे जाता है और यह जो हमारा 3.3 LDO है यह होता है low current के साथ इसका मतलब यह पूरा motherboard को active नहीं कर सकता है यह just starting create करेगा start up करेगा उसके बाद take over होगा coil का voltage से coil का voltage है हमारा जो actually में high current के साथ बनता है तो 19 V आएगा उसके बाद हमारा 3.5 का LDO बनेगा LDO के लिए 3.3 LDO 5 V LDO ऐसा लिखा हो सकता है और V-Rage का signal इसे बोलाया थे V-Rage का signal 3.3 V V-Rage और 5 V-Rage V-Rage मतलब LDO का 6.3 LDO के लिए हमारा कोई controlling है की नहीं यह हमें जानना परेगा ठीक है तो देखो यह हमारा laptop के motherboard में everything controlled हो रहा है ठीक है ऐसा नहीं है directly आप लगाओगे तो आपका काम बन जाएगा actually desktop के motherboard में क्या होता है हमारा जो पूरा step-down section है वो हमारा लगा होता है किस में? SMPS में SMPS से 3 parts voltage 12 voltage सब कुछ control होके ही निकलता है ठीक है एक second एक call आ रहा है sorry भाई मेरा phone आता ही जा रहा है क्या करूँ बिजनेस के line पे न यह call भागे रहा बहुत बता रहा हूँ तो देखो every voltage हमारा motherboard में जो भी बन रहा है आपका laptop के board में यह कोई ना कोई controlling से बन रहा है तो 19V जब DC इंजेक्ट कर रहे हो आपका charger में voltage है 19V इसका यह मतलब नहीं है आपका पूरा board में 19V है तो उसका controlling के लिए यह verification के लिए हमारा बैठा है charging IC इससे आपको समझना है इसके लिए मैंने क्या किया ऐसे ऐसे लिखा इसका मतलब stage 2 में अगर आपका power research से नहीं बन रहा है तो आपका charging IC का checking करना होगा charging IC का देखना होगा सब कुछ okay है की नहीं और हमारा finally register है जिधर से हमारा पूरा board में पूरा power spread करता है मैं scrap motherboard से सब कुछ आपको दिखा दूँगा आपको चिंदा करने की ज़रुवत नहीं है अगर आपको लग रहा है थोड़ा आपके लिए टफ हो रहा है विकाज आप desktop में एक्सपर्ट हो बट laptop आपके लिए नया है तो आप थोड़ा देखो मेरा वीडियो मैं जस्त यह बोलना चाता हूँ आप time दो मेरा जिम्मेदारी है मैं आपको समझा के ही छोड़ूँगा time लेके बैट जाओ तो अगर आपका यह register पे final register जिधर से 19 वोल्ड पूरा motherboard में spread होता है उधर पे अगर कोई shorting है तो charging IC वो verification करेगा output में shorting है वो power racer सी बनने ही नहीं देगा यही है हमारा laptop का concept laptop का motherboard में because of laptop एक advanced technology का machine है desktop से advanced है तो उसका जो power बगेरा है बनता है जो भी है उसका वो भी थोड़ा advanced level पे होता है ठीक है यह आपको थोड़ा धियान रखना है good अभी 3.3 volt 3.3 volt LDO और वीरेज का supply और 5 volt LDO और वीरेज का supply के लिए हमारा कुछ requirement है की नहीं वो हम देख लेते क्या stage 3 तो इधर पे मैंने लिखा है stage 3 ठीक है तो stage 3 पे देखो मैंने लिखा है LDO 3.3 and LDO 5 volt is enabled by LDO Enable signal ठीक है तो sometime हमारे पास देखो मेरे पास ही कितना step-down IC मेरे पास है आपको दिखाता हूँ देखो यह मेरा step-down IC का पहार है ठीक है यह देखो यह जो भी IC आपको इधर पे दिख रहा है ठीक है यह minimum पास 5,000 रुपिस का IC है ठीक है यह जितना भी IC आपको दिख रहा है यह सभी step-down IC है ना ना जितना भी model है इसमें बहुत सारा step-down IC का requirement होता है तरा का step-down का enable दिखने को मिलेगा एक है जो enable जब उसे enable मिलता है एक IC होता है एक type का IC उसमें LDO यह बनाने के लिए आपका LDO enable signal आना जरूरी है ठीक है अगर आपका IC में LDO enable का कोई भी concept नहीं है तो आपका LDO बनेगा 19V in होते ही इसमें LDO प्रेजेंट हो जाएगा ठीक है यह आपका concept ध्यान रखना है तो LDO के enable के लिए 3.3 और 5V का LDO enable के लिए LDO enable signal आना चाहिए अगर enable नहीं है तो आपका direct बनना चाहिए good stage number 4 अभी है हमारा main power का starting तो इधर तक कई-कई board में इधर तक पनना बनेगा without pressing the power button ठीके power button प्रेस करने से पहले ही और बहुत सरा कोई-कोई फास सेकिंड थर्ड जिनायशन का motherboard में आप देखोगे आपका ये चान नमबर point भी बन जाएगा मैंने इधर पे लिखाए triggering क्यूँ ऐसा होता है आपको ये देखना है आपको समझना है आपका IC जो है वो दो टाक्स उसका काम है ये भी आपका step-down section है मैं एक काम करता हूँ ये लिख लेता हूँ step-down section part 1 अरे मेरा इधर पे लिखा ही नहीं जा रहा है ये है step-down section 1 ये है अमारा step-down ये है section part 2 ठीक है ये आपको ध्यान रखना है तो IC दो part को control कर रहा है पहला part तो है हमारा LDO तो LDO अगर आपका बन जाएगा LDO enable से हो और LDO without enable से हो LDO बन जाएगा वो उसका finally completed नहीं है उस IC का task उसको और दो voltage बनाना है ये तो है low current का इसका क्या होता है ये होता है 100 milliamps only 100 milliamps का current ठीक है तो इससे तो board चलने वाला नहीं है इससे क्या होगा just board wake up होगा आप उससे जगा सकते हो जब भाई उठ जा ठीक है ये current से आप उससे जगा सकते हो ये ही हमारा power button में जाता है अगर आपका power button में voltage present नहीं है तो आपको देखना है आपका जो stand wise supply है उसमें LDO present है की नहीं good तो LDO हमारा बन गया उसके बाद है हमारा step down section का always part ये है 5 volt and 3 volt always इसे बोला जाता है AS5 का signal ये है sleeping का सबसे highest stage तो आप ऐसे समझो हम लोग जो इंसान है आप अगर तो अगर समझो रात के 12 लाजे आप सोए तो 1 लाजे आपको नींद आएग 1 लाजे आप कैसे नींद पर होग़े थोड़ा सा आपको नींद रहे थोड़ा सा आप conscious रहोगे ऐसे 2-3 लाजे आप गहरी नींद में होगे चार-पांच बज़े आप बहुत ही गहरी नीन में हो गए, फिर से आपका जो sleeping है, वो थोरा-थोरा करके cutting होता जाएगा, उसके मतलब बहुत गहरी से थोरा-गहरा कम, उससे पूरा कम, उससे ज़्यादा अब जग जाओ गए, ऐसा sleeping का भी ऐसा ही pattern है, पहला hour हम लोग थोरा consciously सोते हैं, हाँ, नीन आया है, बट अगर छोटा सा भी एक आवाज हो जाएगा, तो हमारा नीन तूट जाएगा, उसके दो, पहला hour के बाद, जो next two hours है, उसमें हम लोग, थोरा सा जादा सो रहा है, और उससे भी दो, दो आवार के बाद, हम लोग इतना ही गहरे नीन पे सो हो रहा है, जिदर पे घर में आगा चोड़ी भी हो जाएगा, हमें मालूमी नहीं परता है, ठीक है, आवाज हो रहा है, बट हम लोग जागी नहीं रहे हैं, तो यह स्लिपिंग का वो स्टेज, जिदर पे यह पूरा मादर वोड अच्छे जनीन पे हैं, यह स्लिपिंग का फिप्थ नंबर स्टेज पे हैं, यह आपको ध्यान रखना है, जो इसे बोलाया था है, एस फाइफ, सम्टाइम हाँ, आप अगार वीडियो बगेरा देखोगे, बहुत लोग ऐसा बताते हैं, जो ऐसा बताते हैं, जो कैसा, एस फाइफ का फोल्टेज नहीं बन रहा है, इ 3-5 अपका बन गया, और LDU enable से 3-5 बन गया, 3-5 बनने के बाद, वो IC का next stage जो complete है, करना होगा, उसे है always का, तो 3-5 always का signal, 3-5 always कैसे control होगा, इधर पे आ जाओ, देखो लिखा है stage 4, 3.3 वल्ट always, and 5 बोज always, ALWS मतलब होचा, always, always coil voltage is enabled by EC on, controlled by the IO, तो अब इधर पे फिल से समझ लो, जैसे इसके लिए कई-कई बोडों में क्या हो रहा है, enable direct हो रहा है, एक IC है, वो enable मांगी नहीं रहा है, वो enter करा हो गए, 19V enable मना देगा, कोई-कोई IC बोल नहीं भाई, हम ही enable चाहिए, जब तक आपना है, आप नहीं बोलोगे, आपको LDO चाहिए, तब तक मैं LDO नहीं निकालोंगा, ओके, तो इसको, किसका, देखो, every इंसान अलाग होता है, तो every IC अलाग है, आप मुझे बोलोगे, मैं without paid content, आपको free में दे रहा हूँ, आप किसी और को बोलोगे, वो जब तक पैसा नहीं देऊगे, तब तक वो नहीं निकालेगा, मैं हूँ, ऐसा IC, जिसका LDO enable का, कोई requirement नहीं है, आप मुझे like, subscribe कर दो, मैं आपको value दे दूँगा, good, समझ गये, same concept से, step down का always signal है, ये controlling always होगा, कोई ना कोई enable से, enable इसे चाहिए, अगर इसका enable missing है, आपका voltage नहीं वनेगा, ठीक है, तो enable जो है, वो दो चीजों से होता है, sometime होता है, EC on से, जो most of the time देखा जाता है, most of the time, 99% देखा जाएगा, EC on से control होगा, और कोई-कोई board में देखा जाता है, ये हमारा जो LDOs है, ओधर से register से इधर पे दे दिया गया होता है, sometime देखा जाता है, 19V को voltage dropping से enable दिया जाता है, और sometime देखा जाता है, हमारा जो, समझो, एक चीज़ को, जिस board में आपका triggering इस point से सुरू होगा, LDO और always signal बन जाएगा, without pressing the power button, मैंने की अब क्या बोल रहा हूँ, आप pressing नहीं करो, उसके पहले ही आपका coil का voltage, ऐसा motherboard है, ऐसा मज समझो, ये ही difference है, आपको ना sometime ऐसा होगा, आपको लगेगा, भाई, मैंने जो देखा था, मेरा fault finding game का जो वीडियो देखा था, वो उसने बोला था, LDO तो बन जाएगा, ठीक है, बट ये नहीं बनेगा, पट मेरा तो motherboard में ये बन रहा है, तो ऐसे कैसे हो गया, तो जो मेरा भाईया ने वीडियो बनाया है, तो क्या गलत होए, नहीं है, क्यों गलत नहीं है, because हमारा board बहुत एक लंग अर्से तक, board में बहुत सारा innovation हो चुका है, तो पहले-पहले का board लेऊगे, तो क्या होगा, always जो हमारा coil का supply है, ये बनता हुआ ही आपको दिखेगा, LDO भी बनेगा, coil का voltage भी बनेगा, S5 जो है, वो properly आपका activity रहेगा, अगर activate रहता है, तो आप जरूर चेक कर लो, उसका enable कौन कर रहा है, देखोगे, अगर triggering से पहले ही आपका LDO N3.3 बन गया, तो देखोगे, उसका enable कोई IC और कोई IO बागेरा कंट्रोल नहीं कर रहा है, जस्ट क्या कर रहा है, 19V को आपको voltage divider से कंट्रोल करके 3.3 IC का enable में दे चुका है, इसलिए IC क्या कर रहा है, enable कर रहा है, समझो, आपके पास एक motherboard है, जिसका LDO और always बनना चाहिए, ठीक है, आप schematic में देख लिए, यह जो enable है, इसका जो enable है, यह कोई requirement की कोई ज़रूरत ही नहीं है, यह enable इधर पर कोई requirement ही नहीं है, यह enable क्या हो रहा है, 19V से हो रहा है, तो आप DC से 3.3 इसका enable में दे दो, देख लेंगे, इसका coil में voltage बन जाएगा, ठीक है, तो इसका enable अगर enable बाद में बनेगा, तो triggering के time पे यह जगा पे, मैं एक चीज कर लेता हूँ, यह trigger number 2 का नाम देता हूँ, ओके, यह trigger number 1 का नाम देता हूँ, trigger number 1 में क्या हो रहा है, trigger number 1 में हमारा stage phone नहीं बन रहा है, trigger मतलब on off button को press करना, तो trigger के पहले LDO तक आके रुग गया board, ठीक है, because आप जब तक triggering नहीं करोगे, तब तक IO तो जगेगा नहीं, आपका IO अगर जगेगा नहीं, तो आपका IO तो EC on नहीं निकालेगा, तो EC on जब तक step down section का stage 4 का signal पे नहीं आएगा, signal उसे, तो ये coil का voltage नहीं बनाएगा, good, और कई-कई board में क्या होगा, ये point पे triggering नहीं है, इस point पे triggering है, उस time पे क्या होगा, आपका 1, 2, 3, 4 number stage भी बन जाएगा, okay, और इसका जो enable है, मैंने बोला, इसका enable के लिए आपका requirement हो सकता है, कभी-कभी है, कभी-कभी नहीं है, LDO enable नहीं है, फिर भी ये बन जाएगा, but always का power के लिए आपका enable जरूरी है, enable हो, अगर जरूरी है, तो enable हो सकता है, EC से आ रहा है, EC मतलब IO, EC से आ रहा है, और हो सकता है, 19V को ही step down करके, voltage divider से 3.3V दिया गया है, इसको अमारा IC में, और IC 3.3 बना रहा है, okay, newer generation होगा, तो आपको दिखने मिलेगा, स्रिफ 3.3 और 5V LDO बन रहा है आपका, आप power button प्रेस करोगे, तब उस time पे, आपका EC on निकलेगा, EC on इधर पे आएगा, ये step down का second वाला part को trigger करेगा, और 3.5 का voltage बन जाएगा, ठीक है, ये बाद में मैं लिखा हूँ, वो सब दिखाऊंगा, ठीक है, ये part, I think ये दो part आपका पूड़ा clear हो चुका, तो इधर पे आप लोग trigger प्रेस कर चुके हो, जब भी आप trigger प्रेस करोगे, इस जगा पे, उसके तुरंद बाद stage 5 कर पे, आपका sus level का power supply जो भी है, वो activate होता चला जाएगा, sus level मतलब, वो आप समझो, उसका है, sus का मतलब suspend, suspended voltage, जो भी voltage रुका हुआ था, वो I.O. ने क्या किया, I.O. ने वो suspend, release करने का, उसे command दे दिया, तो सब कुछ मैं बता रहा हूँ, सब कुछ हो रहा है, controlling से, ठीक है, तो I.O. ने क्या किया, I.O. ने बताया, आप triggering दिये, I.O. ने बताया, I.O. क्या करेगा, इधर पे आप रुख जाओ, आप इधर पे आजाओ, आप triggering का थोड़ा logic समझो, ठीक है, इस point पे, ट्रिगरिंग का थोड़ा logic समझो, लेखो, देखो, ट्रिगरिंग ओफ लेप्टोप मदर बोर्ट, तीन पॉइन पॉइन वोल्ट, अन दा, अन ने भाई, ती पॉइन थी वोल्ट, ये कर तो, ती पॉइन थी वोल्ट इस, प्रेसेंट, 3.3 वोल्ट इस प्रेसेंट, अन दी आयो स्विच्च, तो 3.3 वोल्ट का, जो हमारा वोल्टेज है, ये कौन सा है, 3.3 वोल्ट, ये है, LDO, V-Rage का सप्लाई, 3.3 वोल्ट LDO इस प्रेसेंट अन दा, पावर बटन, तो मैंने बताया, 19 वोल्ट लगाया, ट्रिगर इंग के पहले, LDO बनेगा, जो LDO 3.3 हमारा जाएगा किस में, हमारा स्विच में, पावर स्विच में, पावर स्विच में, जब भी, आप पावर स्विच दबाओगे, पहला स्टेज ये, सेकेंड स्टेज में, आयो, रिसीब, हाई, लो, हाई, सिक्वेंस, इसका मतलब, जब भी आप पावर बटन प्रेश करोगे, इसे समझो, छोटा, इधर पर ड्रॉ कर देता हूँ, हाई, लो, हाई का सिक्वेंस मतलब क्या है, ये है, हाई, 3.3 वोल्ट, ये continue हो रहा है, हाई पे, आप पावर बटन प्रेश किया, पावर बटन प्रेश मतलब क्या है, वोल्टेज को ग्राउंड से आप टच किये, वोल्टेज गिर गया, लो, लो पे स्टे करेगा सम टाइम, ये क्या बोलते हैं आप लोग, पकर के रखे हो, जब भी ये हाथ आप रिलीज कर दोगे, वोल्टेज फिर से बैक अप हो जाएगा, और continue हो जाए 3.3, देखो ये हाई है, ये हाई है ना, ये हाई, फिर से लो, ये फिर से हाई, तो मैंने लिखा, आप लोग पावर बटन प्लेज कर चुके हो, इस टाइम पे, पावर बटन के साथ साथ, आपका आई हो में भी 3.3 का वोल्टेज प्रेजन होना चाहिए, LDO वोल्टेज, इसका मतलब क्या है, आई हो अगर, पावर्ड आई हो के पास अगर पावर्ड नहीं है, तो आपका हाई लो हाई का सिक्वेंस खाक ये आई हो देख पाएगा, राइट, अगर आई हो आपका जगा हुआ है, उसका पावर है उसके पास, तब आप जब हाई लो हाई का सिक्वेंस करेंगे, तब आयो देखेगा हमारा user है जो हमारा user है वोनोंने power button प्लेस कर दिया ठीक है और उसके साथ साथ laptop के board में ये आपको बहुत ध्यान रखना है आपका lead switch का data lead switch क्या है एक magnetic switch है ठीक है जब भी आप आपका laptop open करोगे ऐसे open करते हो तब lead switch जो है वो activate position पे होता है ठीक है activate का मतलब वो एक switch है जो magnetically control होता है मेरे पास एक छोटा magnet है मैं दिखाता हूँ ये देखो ये magnet है ये actually lead switch का ही magnet है ये जो magnet है इसे newdium magnet बोलाया थे एक transistor के दिखना हुआ दिखता है छोटा सा उसे actually मैं दिखा देता हूँ कि scrap motherboard में डिल का सिडार का board ले ले लेते ये सिडार का board है ठीक है देखो ये है हमारा lead switch इधर पर लिखा है lead lead sw1 इसका मतलब lead switch 1 ये है lead switch तो जब भी आप ये magnet हमारा ये motherboard लगा है आपका जो keyboard है उस जगा पे राइट और इधर पे हमारा screen flat है ठीक है तो ये जो magnet है ये एकदम screen के बाजू में रहता है ये इधर पे ऐसे रुका हुआ है इसका जो magnetic field है वो ये IC note down कर रहा है और IC का ये pin उपर वाला pin होता है ground ठीक है मैं थोरा सा magnifying glass से लिखा देता हूँ IC का उपर number pin होता है ground एक number pin input दो number pin output और output directly connected है है हमारा किस के साथ भाई आयो के साथ ठीक है ये नोवारान का आयो है every motherboard में same है तो जब आपका ये lead switch का magnet वो जब lead बंध है उसे lead बोला याता है ठीक है वो lead बंध है तब lead switch का magnet उसके करीब में है करीब में है वो time पे ये IC input तो लेगा 3.3 but output नहीं करेगा तो वो time पे आपका आयो बता सकता है आयो को information जा रहा है हाँ भाई हमारा lead close है अब lead close के time पे अगर आप power button प्रेस करोगे तो आपका motherboard जगेगा ही नहीं because आयो के पास information है आपका lead close है close condition पे वो जगेगा नहीं तो आपको देखना है triggering के साथ साथ मैंने इधर पे जो लिखा है at that time I also have the information about lead switch active high 3.3 volt so इसका मतलब है आयो के पास information चाहिए 3.3 हमारा lead switch का input में और output में है मैंने बताया input में तो आपको मिलेगा 3.3 ये LDो के साथ present होगा input में एक number पिन input है इधर पे पर output में नहीं मिलेगा अगर output में नहीं मिलेगा तो आप जितने बार भी इधर से trigger कर लो ये power बटन से आपका motherboard start नहीं होने बाला है अगर आपका triggering requirement पूरा करना है तो आइओ को LDO चाहिए आइओ को high low high का sequence चाहिए also आइओ को lead का data चाहिए lead अगर नहीं मिलेगा आइओ triggering नहीं करेगा ये laptop के लिए ही है बहुत important है जब आयो ने आपको आपका आयो का पास 3.3 lead है ठीक है lead in जो आयो का pin number में लिखा होता है वो है lead in ठीक है LID lead in lead in पे 3.3 चाहिए power button जो on off switch है उधर पे high low high का sequence बनना चाहिए और आपका ASIO में 3.3 present होना चाहिए जब ये तीन profile आपका complete हो जाए तब आपका board triggering आप जब दे रहे हो वो triggering activate हो रहा है ठीक है उस time से IO देखेगा ये आपने triggering दे दिया ठीक है तो IO तो सब कुछ खुद नहीं कंट्रोल करता है IO किसी के साथ तो मिलकर कंट्रोल करता है IO किसी के साथ दोस्ती बना के रखा है वो कौन है PCH PCH के साथ वो दोस्ती रखा है जब भाई मैं सब कुछ नहीं कंट्रोल कर सकता हूँ आपका मेरा जरूरत है PCH ने बोला ठीक है मैं आपको help कर दूँँगा बट मैं तो directly connected नहीं हूँ ना power button से तो आपको मुझे information देना परेगा यूजर ने power button प्रेस कर दिया उसके बिहाब पे मैं voltage बगेरा generate करता रहूँगा तो control करता रहूँगा तो IO ने बोला ठीक है मैं उसके बिहाब पे output दूँगा अभी आया output का बारी after triggering the power switch IO out IO क्या करेगा voltage out करेगा क्या क्या signal out करेगा voltage नहीं voltage 3.3 signal ठीक है 3.3 का voltage वो out करेगा power button out तो पहले power button in हुआ high low high का उसके बिहाब पे power button out lit switch का in हुआ 3.3 उसके बिहाब पे lit switch out और उसके साथ साथ RSM reset जुसका नाम आपको मिलेगा EC RSM reset EC lead out और PBTN power button out इसका मतलब power button प्रेस कर दिया lit switch का data ओके है lit हमारा open है ठीक है ये PCH को बता रहा है ठीक है IO PCH को बता रहा है और RSM reset जो reset signal है वो ये 3 signal वो जिनाट करेगा तो आप अगर देख रहे हो आपका board में triggering का कोई problem है triggering थोरा सल हलका current उठा के रुक रहा है तो आप चेक करोगे आपका पहला triggering का पहला stage ओके है की नहीं ये 3 requirement आपको चेक करना है अगर 3 requirement चेक कर लिए हो फिर ये 3 को चेक करना है जो इन तो हुआ उसके भियाब पे आपका IO क्या response किया response पे power button out lead out RSM reset out कर दिया तो जब भी ये कर दिया इसका मतलब है IO का triggering section OK है IO trigger कर दिया है motherboard को अभी PCH का बारी आता है अभी PCH reply देगा वो 3 signal का भियाब पे PCH reply देगा slp underscore s5 hash slp underscore s3 hash slp underscore s4 s3 hash ये जो slp underscore s5 hash है ये हमारा control करता है step down को ये है step down step down ic को sometime slp underscore s5 से control किया जाता है sometime क्या होता है slp underscore s5 को ले लिया जाता है हमारा IO में IO ये signal के बिहाब पे और एक signal भेजता है ठीक है और आज के दिन पे क्या हो रहा है आज के दिन पे नया motherboard में देखा जा रहा है जब भी हमारा power button out lead out RSM reset out हो रहा है उसके साथ-साथ EC on भी निकल रहा है और EC on IO का मैंने बताया step down का always section को activate करने के लिए आपका क्या 3.3 का signal चाहिए वो 3.3 EC on दे रहा है चीक है अगर EC on directly नहीं IO से नहीं control होगा तो आपका किस से होगा slp underscore s5 से को समालेगा slp underscore s4 ये sas को समालेगा sas power slp underscore s3 ये समालेगा run power ये run level का power को समालेगा इसका मतलब समझो भाई देखो कितना intelligent है board board ने क्या किया board ने देखा आप motherboard में switching कर दिये हो तो IO ने बताया भाई pch को information करना परेगा ठीके तो pch को inform कर दिया भाई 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 power button प्रेस हो चुका है अब आगे power को ले जाओ अभी आए power pch बोला ओके पहले छोड़ा slp s5 slp s5 से step down on हो गया इसके बाद छोड़ा slp s4 यहाँ पे मैं अभी रुक रहा हूँ slp s4 sas power और फिर से चलो मेरा पहले डायग्राम पे इस point पे अभी यह बहुत sense करेगा आपको तो s5 हो गया तो मैंने बताया नया generation में देखा जा रहा है slp s5 को use ही नहीं करते है नया generation का बहुत दिनों से slp s5 use नहीं करते है उधर के बज़े से आपका I.O. से E.C. on ले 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 थे E.C. on से आपका I.O. on हो जाता है तो आपने triggering दिया trigger button प्रेस किया lead switch का data उसके पास है on off का data उसके पास है rsm reset का out उसके है वो कर रहा है I.O. so उसके साथ साथ E.C. on भी आ जाएगा E.C. on जब भी मिलेगा step down section का always stage 5 पस कर गया उसका मतलब आप नींद में बहुत गहरी नींद में हो उससे आप थोरा सा wake हो गया विकाज ये power आ गया आपका आपका थोरा सा sense बन रहा है ठीके आप थोरा थोरा करके जग रहे हो उसके बाद देखो stage 5 पे मैंने लिखा sus level power ये जो है इसे बोला याता है suspend power okay suspend power जो है every time आपको देखना है देखो इधर पे मैंने लिखा 3.3 volt sus 5 volt sus 1.5 volt sus ये RAM का sus है ठीके उसके बाद RAM voltage DDR3 और DDR4 DDR3 1.5 volt DDR4 1.2 volt और अगर DDR4 है तो उसके साथ-साथ BPP बनेगा BPP इसका मतला 2.5 volt DDR4 के लिए तो देखो अगर आपका board में समझो ठीक है इधर पे थोड़ा time दो अगर आपका board में 3.5 से 3.5 coil पे तो बन गया ओके आपने schematic पे देख लिया वो I.O. से return signal है I.O. E.C. on कर रहा है इधर पे enable जो भी signal का नाम है उसे आप trace करो किधर से connected है वो I.O. से connected है तो I.O. control कर रहा है PCI से connected है तो P.C.H. control कर रहा है ठीक है तो PCI से control है तो उसका नाम होगा SLP underscore S5 और अगर आपका I.O. control करेगा तो इसका नाम होगा E.C. on ठीक है simple इसके बाद आपका power बन नहीं रहा है ठीक है समझो आपका RAM voltage नहीं बन रहा है तो आपको देखना है RAM का enable आरा एकनी enable जो है वो होगा controlling signal वो क्या है वो return signals है आपका P.C.H. से जो है SLP underscore S4 का तो अगर SLP underscore S4 P.C.H. नहीं देगा तो वो I.O. पे receive नहीं होगा और I.O. उसके बिहाब पे S.I.S. on और S.S. P.H. नहीं निकालेगा S.I.S. on hash और S.S. P.H. SLP underscore S4 के बिहाब पे निकालता है मैं इधर पे लिखा हूँ S.S. level power are controlled by the P.C.H. और I.O. sometime वो direct P.C.H. से control होगा जो है अमारा PM SLP underscore PM का मतलब वो P.C.H. से आ रहा है ठीक है? PM PM underscore P.C.H. SLP underscore S4 hash यह signal जब P.C.H. I.O. को देगा उसके return पे I.O. निकालेगा S.S. on और S.S. P.E. और जगन S.S. on और S.S. P.E. कोई ना कोई एक voltage दो voltage नहीं यह और यह जब यह एक signal आ जाएगा तब यह signal से हमारा यह पूरा enable control होगा S.S. power पूरा control होगा तो S.S. power में आपको देखना है सम टाइम आमें देखा जाता है सम टाइम हमें देखा जाता है 3.3 बोल्ड सस पावर बन रहा है 5 बोल्ड बन रहा है समझो आपका RAM मिसिंग हो गया तो आप चेक करोगा पहले आपका सिगनल आ रहा है कि नहीं आपका पहले तो आप चेक करोगे SLP सिगनल S.4 का सिगनल आया कि नहीं आयो के पास ठीक है आगर आ गया आयो ने उसके बिहाब पे Sys on और सस पी रिलीस किया क्या कर दिया गुड तो RAM पे आ रहा है फिर आप RAM का requirement चेक करोगे ठीक है तो यह आपका laptop के motherboard में यही problem है हम लोग इधर पे ही फसते है जो भी फसते है भाई वो इधर पे ही फसते है क्यों because वो नहीं जानता है यह इतना complicated system है यह ऐसा है जिसका आगर PCH reply नहीं करेगा तो आपका काम नहीं बनेगा पहले तो PCH को reply करना परेगा उसके बाद I.O को reply करने का करना परेगा उसके बाद आपका voltage बनेगा ठीक है तो जब भी इसे बोला जाते है S4 और S3 S4 लोग जादा नहीं बोलते है S3 stage इसका मतलब S5 से direct S3 तो S3 stage में आ गया इसका मतलब वो अभी बहुत इससे जादा conscious level में है ठीक है तो अगर आपका RAM देखो अब हमारा time बचाने के लिए हम लोग क्या करते है जो भी हम हमारा experience है जिसके पास वो क्या करते है direct RAM बगएरा check कर लेते है RAM आ रहा है इसका मतलब SLP S4 का का काम तो हो गया season का और season हो अससपी हो उसका supply आ गया इसके वो नहीं आता तो RAM कैसे बनता है इधर पे एक big question है आपको देखना परेगा schematic में क्या क्या SUS level का conversion motherboard में available है अगर आपका 3-5 का SUS level का conversion available है उसे check कर ना होगा input पे और output पे SUS level बन रहा है कि नहीं properly input में जो voltage होगा वो है S5 का supply output में जो voltage होगा वो होगा SUS का supply input में 5, output में 5 but दो नाम difference होगा यह होगा S5 का signal यह होगा S3 का signal तो यही importance है मैं आपको दिखाऊंगा motherboard पे भी किदर पे देखता है कैसा दिखता है single single MOSFET लगाया होगा old motherboard में new motherboard में देखोगे newer generation में देखोगे तो देखेगा छोटा छोटा 14 लेक का एक IC उसका एकदम उपर बाला और एकदम last बाला यह IC square पकड़ लो आप एक IC पकड़ लो इसका यह उपर और यह नीचे दो पार्ट पे input आएगा और यह दो पार्ट से output हो जाएगा यह इधर पे आएगा S5 का supply इधर पे निकलेगा S3 का supply ठीके तो यह conversion है इसे ही बोला जाता है conversion हमारा desktop के motherboard में ने जो वीडियो बनाया था उधर पे लिखा था conversion 3 volt का conversion 5 volt का conversion वो 3.3 आएगा 3.3 निकल देगा इधर पे भी ऐसा ही है बड़ वो दो लेबल पे conversion होता है एक है SUS लेबल पे जो SLP underscore S4 समालता है उसके बाद अगर आपका SUS का जो भी supply है वो आगे चला गया है तो उसके बाद आपका run level का power चालू होता है तो run level जो है उसे बोलायाता है S0 stage इसका मतलब वो board अभी और सोया हुआ नहीं है वो पूरा जाग गया S0 इसका मतलब सोया हुआ नहीं है वो है SLP underscore S3 यही है हमारा final PCH का output SLP underscore S3 अगर आ गया run level का आपका supply बन चुका है तो आपका board में बहुत सारा supply बनना चालू हो जाएगा इधर तक तो RAM और VPP बनेगा और conversion बनेगा RAM का 1.5 volt है तो 1.5 volt का SUS होगा तो यह जो supplies है यह CPU पे जाता है अगर आपका SUS level में कोई problem है आप अगर चेक नहीं करोगे SUS का 3, SUS का 5, SUS का RAM यह सब नहीं चेक करोगे तो अगर एक missing हो जाएगा ठीक है समझो SLP underscore AS4 आया उसके बिहाब पे आपका SUSP और SUS on निकल गया तो यह अगर निकल गया तो आपका यह सभी बन रहा है कि ने इसे आपको confirm करना परेगा ठीक है गूड उसके बाद मैंने बताया इधर पे return में उसके बाद SUS level समाल लिया PCH ने उसके बाद PCH ने फिर से return दिया SLP underscore AS3 का जो है run level का power supply run level में भी 3.3 का run होता है 5 volt का run होता है यह हमारा 3.3 और 5 volt का run है यह हमारा LAN IC audio IC पे जाता है बहुत time हमने देखा है board में 3-5 अच्छे से बन नहीं रहा है sometime बनता है sometime नहीं बनता है और बन के ही आपका board बन हो जाता है on off ऐसा case तब ही देखना होता है वो जो conversion हो रहा है यह जो IC है और MOSFET है MOSFET है तो gate का enable चाहिए gate में उसे voltage चाहिए ठीक है power को drain to source करने के लिए IC है तो उसे enable चाहिए enable आ रहा है input में है output में नहीं है ऐसा condition अगर create हो रहा है ऐसा on off का condition करिए मैंने बहुत सारा motherboard को fix किया है on off का condition और समझो 5 volt step down का supply sometime बन रहा है sometime नहीं बन रहा है सभी मैंने देखा है run level और sus level में output में shotting हम लोग coil पे तो shotting देख लेते है भाई coil पे shotting नहीं है board तो चलना चाहिए बट लेप्टप के case में ऐसा नहीं है laptop के case में इसका output भी ज़रूरी है okay good same run level में भी 3-5 का supply होता है 3 और 5 का supply डायरेक्ली अमारा audio LAN इसे पे जाता है अगर audio LAN इसे short होता है तो भी आपका board on होके off होगा तो आप जब conversion level में जब आप इस run level का input चेक करोगे तब healthy impedance मिलेगा जब आपका output चेक करोगे तब मिलेगा low impedance ठीक है तो उधर पे आपको injection करना है voltage आपका shorting check करने के लिए और 5 वोल्ट का जो run का supply है वो ही core बनाता है वो core का IC का VCC बनाता है अगर core का IC का VCC आपको मिल रहा है इसका मतलब run 5 level ओके है अगर 3.3 audio IC और LAN IC पे आपको 3.3 मिल रहा है वो run level का supply ओके है run level control कर रहा है slp underscore s3 hash ये slp underscore s3 hash directly PCH से आ रहा होगा देखो मैंने लिखा state 6 ठीक है run level power are controlled by the PCH और I.O IC लिखा है क्यो भाई पागल हो गया क्या मैं थोरा पागल हो गया रात 3.3 बज़े लिख लिख ला था ना पागल हो गया I.O I.O अगर PCH कंट्रोल करेगा PCH निकालेगा slp underscore s3 hash उससे कंट्रोल होगा ये run level का supply ये page का बाद में और supply है रुक जाओ ठीक है I.O अगर I.O कंट्रोल करेगा तो PCH I.O को reply करेगा I.O उसके भिहाब पर run on और run power on निकालेगा 3.5 का level on हुआ उसके बाद RAM का run मनेगा RAM का run RAM मतलब 1.5 वोल्ट का run ठीक है 1.8 वोल्ट रन 1 वोल्ट पाइम का run और PCH आपको देख रहा है अबर generation to generation तो डिफर कर जाता है ना भाई आपके पास generation 1st generation है 2nd generation आपके पास 10 generation है आप कौन सा generation में बैठे हुए हो हमें तो मालूम नहीं राइट तो आपको देखना है आपका voltage run level में कौन सा कौन सा voltage conversion हो रहा है sus level में कौन सा कौन सा voltage conversion हो रहा है यह आपको देखना है अगर board में run level में ये सभी conversion के साथ और भी sometime इधर पर लिखा है देखो sometime VCC इसका मतलब run में sometime देखा जाता है VCC इसे भी बंद रहा है और sometime देखा जा रहा है PCH का power goods से enable करा रहा है क्या बोलते हैं VCC ऐसे को अगर देखोगे PCH का तो reply करना बंद हो गया PCH तो SLP underscore SC तक बंद कर दिया उसके बाद आपको अगर triggering करना है तो आपको क्या करने का परेगा इस IC का power good उस IC के उस IC का power good फिर से next IC पर तो अगर आपका ये इसका समझो ये PCH का power supply ये PCH का power supply 1.05 बोल्ट बना रहा है उसका power good जिनाइट करके क्या कर जाएगा VCC AC का next ये rubber है VCC AC का power supply तो इसका power good दिया जाता है इसका enable में और ये enable इसका मतलब ये बनेगा उसके बाद ये बनेगा इधर पे VCC AC तो run level का power supply हमारा इधर से सुरू controlled by IO और PCH 99% टाइम आपको दिखने मिलेगा 99% नहीं 99.9% देखेगा IO ही control कर रहा है बट IO खुद नहीं control कर सकता है IO को PCH का help लेना बालेगा पहले तो PCH का data आएगा PCH बोलेगा हाँ SLPS 3 low PCH देगा IO को PCH जब देदेगा IO just PCH का command को follow करेगा ठीक है जहाँ PCH देदिया अब हम run on निकालेंगे और run on और power run power on निकालेंगे अब जब run on और run power on आ जाएगा तब हमारा ये सभी run का supply हमारा activate होता चला जाएगा ठीक है ये है stage 6 stage 7 में हमारा core stage 8 में हमारा GFX but 7 और 8 इधर पे थोड़ा display का फंडा हो जाता है because इधर तक तो आप power level में काम कर चुके है अब थोड़ा आपको power good और power okay का भी signal चेक करना होता है ठीक है तो मैं side में आ जाता हूँ मैंने लिखा है stage 7 sorry stage 7 का मतलब CPU core तो CPU core का voltage बनेगा उसके बाद मैंने दिखाया है GFX बनता है तो CPU core का फंडा क्या है देखते हैं लिखा है PCH power good signal और run level power good signal receive by the IO इसका मतलब PCH power good signal PCH power good और PCH power okay ये जो signal है ये और run level का ये जो run बना ठीक है जो भी run बना इसका power good IO को चाहिए अगर IO को इसका power good नहीं मिलेगा तो IO return में processor का जो IC है विकूर IC processor का power के लिए उसे enable नहीं करेगा तो लिखा है PCH power good और PCH power okay और run level power good signal receive by the IO and in return IO gives us IMVP VR on ये है हमारा VR on का signal और VR on enable which is enable our core voltage core का supply enable होगा किस से IO से but IO directly नहीं करेगा IO को चाहिए confirmation run level okay है अगर आपका run level नहीं बनेगा तो आपका voltage इधर पे आपका IO क्या नहीं देगा आपका IO enable ही नहीं देगा enable नहीं देगा तो processor में voltage नहीं बनेगा ठीक है उसके बाद आपका 8 number पे तो voltage बन गया मैंने समझा आपका run level okay है PCH समझो PCH का जो power good है वो IO को दे चुका है ठीक है PCH का power good विकाज देखो अगर मैं designer हूँ मैं कुछ भी कर सकता हूँ ठीक है मेरे पास सब कुछ है आपको schematic से पता चलना चाहिए आपका board जो manufacturer है वो कैसे इस काम को अंजाम पे ले जा रहा है ठीक है तो हमारा core बन गया उसके बाद 8 number stage पे हमारा core का GFX बनेगा ठीक है GFX का supply देखो stage 8 पे अभी stage 8 stage 7 अपका बन गया stage 8 में आपका क्या हो रहा है इधर पे GFX का core बन रहा है इसका मतलब CPU का जो core supply है वो बनेगा तो core बन गया उसके बाद ही ये बनेगा बट उसका जो बनने का जो क्या बोलते है बनने का जो तरीका है वो थोरा सा complicated है ठीक है वो directly बन नहीं जाएगा ये बनते ही ठीक है क्या होगा देखते देखो लिखा गया है मैंने लिखा है stage 8 when core power good core बन गया core का enable मिल गया ठीक है core का enable मिल गया core बन गया core का voltage तब core का power good जो है वो receive करेगा आयो आयो देख रहा है भाई हमारा core तो बन गया है ठीक है core चलू हो गया है तो अभी आयो को जो receive होगा वो signal का नाम होता है we are ready इसका मतलब we are मतलब अच्छा हमारा we are on we are in तो we are in supply हमारा ready है इसका जो confirmation है वो आयो तक आया ठीक है receive by the I.O I.O. release GFX Enable GFX Enable to Enable the GPU Power Supply ओके processor power तो जब आयो ने देखा core हमारा बन गया है तब आयो आयो GPU का Enabling Signal देता है जिससे GPU Enable होता है बाट इस position पे exactly GPU Enable से थोरा पहले ओके आयो और भी बहुत कुछ का data लेता है ठीक है आयो अब समझो ऐसा आयो और हमारा PCH ये सब कुछ 100% ओके है ये देखकर फिर GFX का power बनाता है ठीक है सो क्या-क्या देखता है अब ये देखो इधर पे Node Display का case आता है ठीक है तो we are ready इसका मतलब जो BRM का power good है वो और PCH power okay इसका मतलब PCH का power good जो आयो ने पहले ही निकाला था ठीक है PCH का power good वो दो मिलकर एक AND gate पे जाएगा AND gate का मतलब है NAND है AND है ठीक है तो ये सब gates है logic gates ठीक है NOT gate है AND gate का मतलब है ये AND है ठीक है AND gate का मतलब है अब जब तक आपका ये दो signal present नहीं होगा output में high मैंने इसका मतलब है देखो 3.3 signal का नाम है ना बट voltage क्या है 3.3 इसका भी 3.3 जब 2 3.3 activate हो जाएगा तब 3.3 इधर पर मिनेगा तो वी आर रेडी आ गया कोर से PCH पावारों के आ गया आयो से ये दो जब बन जाएगा तब system पावारों के निकाल देगा ये system पावारों के sometime इधर पर मैंने लिखा है sometime V.Core पावार गूड received by the I.O and I.O creates V.Core का पावार गूड समझो ये भी कोर बना I.M.V.P. V.R.A.N. से V.Core का पावार गूड वी आर रेडी sometime I.O. पर जाता है I.O. उसके बिहाप पर फिर से दो सिगनाल निकालता है P.C.H. पावार गूड तो समझो इधर पर क्या हुआ इधर पर आयो का सरी आयो नहीं C.O.R. का V.R. रेडी का सिगनल डाइरेकली आ गया इस NAND gate पर और आपका पहला requirement complete कर दिया P.C.H. पावार गूड next requirement है जो आ रहा है आयो से उसके बाद system पावार गूड बट सम्टेम ऐसा दिखा जाता है मैंने बोला schematic जो बना रहा है जो इंजिनियर है उसके उपर पूरा depend करता है वो इंजिनियर क्या किया पावार गूड जो था V.C.O.R. का उसे रिसीब कर लिया आयो ने डाइरेक्ली इधर पे नहीं बेजा ठीक है इस पॉइंट पे डाइरेक्ली नहीं बेजा आयो ने रिसीब कर लिया आयो उसके भियाब पे दो सिगनल रिस कर दिया P.C.H. पावार गूड पावार गूड तो इधर से भी same system follow करेगा P.C.H. पावार गूड पावार गूड जाएगा NAND gate पे इधर से निकलेगा क्या system power तो finally system power के ही चाहिए इधर पे भी system power निकला इधर पे भी system power निकला देखो इधर पे मैंने लिखा after P.C.H. receive the system power के system power के का signal ये signal P.C.H. पावारों के hardware पावारों के मिलकर बनता है system power के और sometime VR ready और P.C.H. पावारों के मिलकर बनता है system power के बट system power के board के present होना 100% जरूरी है system power के जिधर से भी बनता है बनने दो उसका output जब P.C.H. पे receive करेगा after P.C.H. receive the system power के the P.C.H. the clock sorry the clock of the motherboard is started तो जो आम लोग बोलते हैं clock generate करना clock बन रहा है board में वो after बनता है system power के जब P.C.H. को receive करता है P.C.H. को अगर आप देखोगे ये SOC structure का motherboard है ठीक है इसे भूल जाओ ये SOC structure का motherboard है इसमें आपको दो crystal मिलेगा ठीक है मैं दिखा देता हूँ दो oscillator मिलेगा frequency oscillator एक oscillator ये मिलेगा ये है हमारा 32 kHz का जो starting कराएगा और ये मिलेगा आपका 24 kHz का ये है हमारा वो crystal जो हमारा clock frequency generate कर रहा है जिसके बात मैं अभी करा हूँ इधर पे ठीक है SO after receiving the system power के the clock of the motherboard started अभी क्या हुआ 61 तक ठीक है 61 तक आपको मिलेगा 25 MHz का crystal ठीक है और 61 के बाद में मिलेगा 24 MHz का जो भी crystal PCH के साथ लगा है दो crystal लगा होता है मेरा पास एक का board ले लेता हूँ ठीक है इस board में एक सेकेंड 61 मिल जाए 61 का board ये starting का 32 KHz का frequency वाला हमारा crystal ये 25 MHz का crystal तो मैं जो इसका बात कर रहा हूँ ये crystal जो है जो हमारा clock बनाएगा वो PCH पावारों के hardware पावारों के मिलकर system पावारों के बनाएगा और system पावारों के से आपका motherboard का frequency चालू होगा ठीक है and then PLT reset distribute to the motherboard and auto enable the CPU बहुत लोग अभी ये सोच रहा है भाई ये PLT reset होता क्या है देखो RSM reset जैसा है PLT reset भी वैसा है एक resetting signal है इसका मतलब final इसे बोला जाता है final reset signal of the motherboard ओके तो CPU को auto enable करने के लिए CPU को एकदम initial stage पे आने के लिए भाई सब कुछ power बन गया सब कुछ हो गया PLT reset तब बनता है वो final output है तो PLT reset जब भी आपको check करना परे आप I.O का pin में PLT reset चेक कर सकते हैं आप देख लेंगे देख लेंगे I.O का कौन सा pin में PLT reset लिखा हुआ है desktop हो, laptop हो same है तो PLT reset जब बन जाएगा वो पूरा motherboard में PLT reset पूरा फैल जाएगा आप PLT reset सर्च करके आप क्या बोलते हैं आप जो हमारा PDF में थोड़ा देख लेंगे कितना कितना पॉइंट पे गया है बहुत सारा पॉइंट पे जाता है बहुत लोग प्रेफर करते हैं I.O पे चिक करना मैं भी I.O पे ही चिक करता हूँ और एक सिंपल चीज़े वो है हमारा ये WAN कनेक्ट ये WAN लिखा होता है ठीक है इधर देखो ये बहुत लोग WAN जो है उसे बोलते है WAN W-A-A-N तो WAN, LAN जो भी है ये तो LAN है ये WAN है और WAN है वाइफाइ कार्ड छोड़ो इधर का जो PIN नमबर 22 है इस बोर्ड का PIN नमबर 22 इस स्लोट का उधर पे डारेक्ली PLT Reset आता है तो हम लोग इधर से भी डारेक्ली चेक कर सकते PLT Reset तो जब PLT Reset बोर्ड में पूरा ड्रिस्टिब्यूट हो जाएगा The CPU start to read the BIOS फिर समझो क्या हुआ अपका Core Core का Power Good मिला किसको अपका EA End Gate को End Gate पे System Power के बना System Power के PCH में गया PCH का Clock Section स्टार्ट हुआ पूरा Board में Clock Distribute हो गया उसके बाद Clock बनने के बाद अपका PLT Reset बनेगा PLT Reset पूरा CPU को Auto Enable पे डाल देगा लिखा है Then PLT Reset Distribute to the Motherboard Distribute हो गया Motherboard मे and Auto Enable CPU को Auto Enable कर दिया जब CPU को Auto Enable कर दिया अभी CPU को Information है BIOS का CPU क्या क्या रहे गया The CPU Start to Read the BIOS तो जो BIOS CPU जो BIOS का Communication है वो Start होगा यह साब के बाद ठीके After the BIOS Reading BIOS का जब Read कर लेगा CPU ठीके लिखा देखो क्या लिखा है After the BIOS Reading CPU Activates the VIDs and Core Starts the Actual Core Voltage with High Current तो मैंने बहुत टाइम बोला है आपका जो VRM जो IC है V-Core IC ठीके यह कोई Voltage Regulator नहीं है ठीके यह जो हमारा इधर पे यह सब पे VTT है और VCC IO है और PA क्या बोलते इसे PLL ओके VCC PLL है यह सबसे CPU को Starting Voltage मिलेगा CPU Information देगा IO को मुझे कितना Current चाहिए CPU Read करेगा BIOS को और बताएगा यह IC को VIDs से VIDs On कर देगा और बताएगा हमें कितना Power चाहिए तो सम्टाइम आप अगर हाथ रगोगे CPU पे ऐसे हाथ रखोगे CPU और Motherboard को Start करोगे देखेंगे एक Motherboard आपका OK है समझोगे ऐसे हाथ रखे तो मैं यह हाथ रखे समझ लेता हूँ ठीक है अब जब थोरा काम कर लोगे तब आप हाथ रखे बता सकते हो आपका Frequency बन गया आपका Board में VIDs एक्टिवेट हो गया ठीक है PCH देखो VIDs एक्टिवेट हो गया मतलब पहला का सभी स्टेज कंप्लीट है तो हाथ रखोगे तो देखोगे थोरा सा हीट किया उसके बाद एक नम हाई हाई पावर से हीए हीट अप करता है एकदम हाई पावर से तो तब मैं बोल जाता हूँ हाँ बाई CPU CPU हीट अप कर रहा है अच्छा खासा आ रहा है हमारा डिस्प्ले तो क्यूँ बीकॉज CPU एवरी वोल्टेज बन गया पावर गूट का खेल हो गया कंप्लीट सिस्टेम पावरों के आ गया क्लॉग बन गया PLD रिसेट बन गया बायोस रडिंग कंप्लेट हो गया VID एक्टिवेट हो गया VID एक्टिवेट हो गया तो हाई करेंड के साथ आपका जो VRM है वो एक्टिवेट हो गया ठीक है लिखा नाव प्रॉपरली दा कोर वोल्टेज इस क्रियेटेड वीट प्रॉपर सिप्यू वाटेज इसका मतलब जब आपका VID एक्टिवेट हो जाएगा जब CPU आपका BIOS रीट कर लेगा तब वो अच्छे से प्रॉपर करेंड के साथ आपका वोल्टेज बनाएगा और प्रॉपर करेंड के साथ जब वोल्टेज बनाएगा तब आपका CPU बहुत हीट होगा और आपका डिस्प्लेव आने ही वला है ठीक है तब उसके लास्ट में DRAM reset create होगा ठीक है DRAM reset और DRAM reset के बाद बनेगा ये VCCGFX तो ये जो GFX का मैंने बताया था मैंने बोला बहुत लोग ये सब केस पे फस्ते हो इसका reason हो सकता है BIOS इसका reason हो सकता है आपका system power के missing होना इसका reason हो सकता है आपका crystal frequency missing होना इसका खुआ कारण हो सकता है PLT missing होना और इसके कारण ये भी हो सकता है आपका DRAM reset missing होना तो DRAM reset जो है ये हम लोग pin number 30 में चेक करते हैं laptop के motherboard में pin number 30 में check करोगे उधर पे आपको मिलेगा DRAM reset का signal और वो reset का signal आपका final signal है उसके बाद बनाएगा GFX ठीक है तो देखो stage 7 तक यह तो बन गया stage 8 कितना power code बगए रखा खेल आ गया ठीक है तो यह इसका concept अभी जो triggering का मैं इधर पे बात कर रहा था इधर पे मैंने थोड़ा सा मैंने थोड़ा सा लिखा था आपको दिखा देता हूं मैंने इधर पे तो आपको दिखा दिया SLP बागे रहा ठीक है मैंने लिखा at this time PCH say to the SIO PCH बोल रहा है SIO से to turn on all the voltage regulator step by step तो देखा पहले step पे step down बनाएगा उसके step पे sus बनाएगा उसके step पे run बनाएगा तो कैसे हुआ step by step on किया कौन किया किसका यह कौन बताया on करने के लिए आयों को PCH ने ठीक है तो हम लोग sometime ऐसा case में फसेंगे जिसमें triggering तो हम देंगे आपका power button out आपका lead out और RSM रिसेट बनता हुआ दिखेगा बट PCH return में कोई SLP signal नहीं दे रहा होगा इस condition में बहुत लोग क्या करते हैं छेर बैठते हैं boat को PCH को baked करना चालू करते थे ठीक है heat up करना चालू करते थे बट ऐसा नहीं करना है PCH का requirement check करना है PCH का एक common fault है जो है RTC यह जो मैंने पहले ही stage में आपका RTC का यह section आपको दिखाया था इसे point to point चेक करना भारेगा आपका RTC, SRTC, intruder, 32 kHz और VCC power यह PCH को मिलेगा properly without any glitch, without any problem तब PCH यह signal में कालेगा good यह आपको ध्यान रखना है बहुत लोग यह miss करते बहुत लोग मैंने दिखाये और इधर पर लिखा है और sometime हमें और भी एक signal नया board अगर होगा ठीक है और भी एक signal आपको दिखने मिल सकता है वो है SLP सस का signal ठीक है सस है जो सस का power supply को लिए जेनेट करते है बहुत सारा आप मदर बोड जितना भी निवर जेनेरेशन पर जाएंगे वो आपको देखना परेगा जो कौनसा कौनसा आपका PCH आउटपूट दे रहा है वो आउटपूट किधर पर जा रहा है वो और उसके बिहा पर IO क्या निकल रहा है ठीक है तो इधर पर मैंने लिखा S5 कंट्रोल करेगा 35 का always when SLP S4 is received by the IO then IO create the syson or sysp hash to start the sys level power मैंने जो इधर पर बोला था sys level का power के लिए sys level power में RAM, VPP, 35 का sys और RAM का sys बनेगा ये power के लिए SLP S4 का signal चाहिए SLP S4 PCH देगा PCH से return PCH का data डाएगा IO पे IO return में generate करेगा syson or sysp यही इधर पर लिखा है मैंने ठीक है और last में लिखा है finally then IO receive the SLP S3 last signal SLP S3 the IO create the run on or run power on signal जो S0 को समालेगा S0 stage को run on supply समालेगा मैंने इधर पर भी फिर से दिखा देता हूँ run on के लिए run on power are control by the PCH और IO PCH direct control करेगा तो SLP S3 से control करेगा IO control करेगा तो SLP S3 को पहले PCH से IO तक जाना होगा IO उसके बिहाब पर run on and run power on activate करेगा actual sequence है वो छोटा से मैंने छोटा करके एक लिखा है actual voltage sequence SLP underscore S5 आया उसके साथ साथ बन गया उसके बाद में बन गया 35 का always उसके बाद आया SLP underscore S4 उधर पे 35 का SAS level conversion आया with RAM और VPP RAM का voltage और VPP, VPP मतलब 2.5 volt जो DDR4 में ही स्रिफ होता है अगर आपका board DDR3 है तो VPP नहीं मिलेगा आपको और last में बनेगा S3 जिदर से run level का power supply on होता है ठीक है तो यही था हमारा पूरा खेल laptop का आपको I think यह वीडियो बहुत लंबा है एक घंटा 25 मिनिट है मैं बगबग कर रहा हूँ आपको यह वीडियो मिनिमाम 2-3 बात देखना है इसे पूरा understand करने के लिए उसके बाद schematic खोल के आपको थोरा study करना परेगा इसके बारे में मैंने जो बताया वो सब थोरा checking करना परेगा ठीक है तो because क्यों checking करना परेगा because जो भी data मैं इधर पर आपको दे रहा हूँ इवरी बोट के लिए 100% सेम नहीं है कोई-कोई manufacture कोई नाम यूज करेगा कोई manufacture क्या करेगा slp underscore s जो यह है मैंने बहुत तैम ऐसा देखा है slp underscore s4 इधर पर season दे दिया slp underscore s3 पर sasp दे दिया ऐसा भी होता है ठीक है तो यह सब आपको time के साथ सीखना परेगा बट आपको यह धियान रखना चाहिए जो भाई triggering नहीं हो रहा है तो हमारा क्या-क्या stage को हमें follow करना है slp signal नहीं आ रहा है हमारा pch का क्या requirement है चेक करना परेगा वो से देखना है हमारा board सभी तो आ रहा है बट voltage board on होके off हो रहा है इस case में हम लोग shorting चेक करते हैं shorting में आम लोग देखते हैं coil का supply shorting है कि नहीं बट हमें इसमें देखना है coil का तो supply देखो उसके बाद देखो यह जो हमारा sustainable runnable का conversion है conversion का output होके है कि नहीं आउट्मूट में shorting होगा फिर भी ऐसा होगा ठीक है तो इधर पर मेरे पास एक board मैं ले लेता हो यह इस दिरहर का ही आप बोड ले लो यह बोड पे आगर आप देखोगे देखे मैं दीखा देता हूं सब कुछ दिखा दो ठीक है यह dancing वाला मैंने लगाया यह पी चैनल का इधर पर छोटा छोटा पी चैनल का मॉस्वेट लगा होता है ठीक है मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो ऐसे मैंने इसका बनाया था ठीक है बड़ इसके बाद हमें पता चला इसका पी सीच डेड है तो customer से मैंने बोड खरी दी लिया ठीक है चल देखो भी इन का सप्लाई मैंने बताया वी इन में भी इन मैंने बताया वी इन में इधर पर लिखा गया है फास मॉस्वेट देन सेकेंड मॉस्वेट देन कारेंट सेंस आपको दिखा दिता हूं कौन सा फास मॉस्वेट है कौन सा सेकेंड मॉस्वेट है यह जो point पर देखो drain में connected है source में connected है और इधर पर gate पर connected है तो यह हमारा input है किधर से हो रहा है इधर पर हमारा DC jack है यह DC jack ठीक है यह DC jack में यह filter है एक coil है और PD यह PD है इसका मतलब यह एक diode है ठीक है directly pass कराएगा कोई बात नहीं इसे आप छोड़ दो because यह आपको sometime नहीं मिलेगा कोई coil मिलेगा कोई PD मिलेगा हटा दो और यह PD directly ऐसा नहीं भी connected हो सकते ground के साथ connected है जा शॉट की diode है 19 volt से जादा दोगे तो यह शॉटिंग हो जाएगा ठीक है यह सब छोड़ो 19 volt पहरे इस MOSFET का gate पे सॉर्ड पे आएगा ठीक है source पे आ रहा है यह source पे आ रहा है उल्टा है source पे आ रहा है उधर से अगर gate यह control कर रहा है कौन यह BQIC भी क्यूट आई सीtteności चारजिंगाई-टी इसका गेट-कंट्रोल करके पास कराएगा वर्टेज आई सब्सक्राइब चारज से अगर गेट इसका भी कंट्रोल आएगा ये ये रिजिस्टर पर ये expressed शेंसिक distribute होगा अगर मैं आपको दिखाऊं थोड़ा सा देखो यह हमारा एक पावर सप्लाई तो इधर पर कुछ भी नहीं है यह प्रॉब्लम है ठीक है यह जो रेजिस्टर का यह पॉइंट है यह पॉइंट इधर से आप अगर कोई भी पावर सप्लाई का इनपूट चेक करोगे ठीक है मैं दिखा देता हूँ यह लगा है आप देखो इधर पर दो मॉस्फेट एक क्या है यह कंट्रोलर है और यह हमारे इनपूट का कैपसिटर है 19 वोल्ट का देखो हमारा बीप कर रहा है मल्टिमीटर तो 19 वोल्ट मैंने किधर पर रखा है इस रे अधर बोड पर आपको मिलेगा 19 वोल्ट यह जो हमारा दो देख रहा है हो शेक्षन यह एक शेक्षन यह दो क्या है यह दो मॉस्फेट से बना हुआ है एक दो हमारा पावार और यह कंट्रोलर आइसी है तो यह 3-5 का सेक्षन है अगर इसका भी इनपूट चेक करोगे तो देखो आ रहा है तो सभी अगर आप यह एक देखोगे यह कंट्रोल हो रहा है यह दो मॉस्फेट है यह एक आईसी है इधर भी मिल रहा है यह भी मिल रहा है तो सभी जगा पे जिधर पे भी आपका 19 वोल्ट का सप्लाई चाहिए वो पूरा बोर्ड में ड्रिस्टिब्यूट हो रहा है आफ्टर दा रेजिस्टर तो मैंने इधर पे लिखा था 19 वोल्ट पहले चाहिएगा फास मॉस्पेट पे उसके बाद सेकेंड मॉस्पेट पे गेट कंट्रूल कर रहा है यह छोटा सा हमा सबकुछ वेरिविकेशन के बाद और उसके बाद आ रहा है हमारा कारेंट सेंसिंग रेजिस्टर CLR यह से बोला जाता है CLR भाई ठीक है इसे इसका आउटपूट अगर शॉट होगा आप समझो इसका आउटपूट पूरा मदर बोर्ड में डिस्रिब्यूट कर रहा है 19 व मिलेगा तो भी 19 वो नहीं बनाएगा विकाज यह वेरिफिकेशन करेगा आपका आउटपूट ओके है कि नहीं जब ओके होगा तब यह पास कराएगा ठीक है यह एक चीज था और एक चीज था वो था यह जो हमारा कनवर्शन से इसे आपको थोरा सा देखना परेगा ठीक ह तो हमारा यह नयाब यह 4th और 5th generation का motherboard है इसका मतलब 81 का motherboard 81 का SOC structure में है इस बोर्ड में आगर आप देखोगे एक 14 टांग का IC लगा होता है 14 legs का ठीक है यह IC अपका load switch है इसे बोलाया थे load switch और आपका conversion के लिए आपका IC तो मैंने बताया इधर पे run or sus level का power का conversion होगा तो power conversion के लिए sometime एक IC होता है IC का दो तरफ input दो तरफ output होता है वो IC यह है आपको यह ध्यान में रखना है बहुत यह IC को आप याद रखो तो इसका यह दो पिन पे input आएगा यह दो पिन पे output यह दो पिन पे input यह दो पिन पे output और middle में इसका IC का VCC होगा और IC का enable होगा 5 volt 3 volt इसा करके ओके मैं और भी बोर्ड लेके आपको दिखा देता हूँ यह का AMD Lenovo का बोर्ड है AMD वाला ठीके AMD चिपसेट के साथ तो देखो तीन पच का section मैंने इधर पे थोड़ा सा कारवाई किया था ठीके सबी स्क्रैप है यह इसका dead है इधर पे मेरा यह इसका charging IC यह first MOSFET, second MOSFET, यह CLR ठीके जिज़से 19 volt पूरा बोर्ड में spread करेगा और अगर मैं देखो तो इसका load switch यह रहा यह जो देख रहे हो यह इसका load switch है लोर switch का मतलब conversion के लिए ठीक है यह नया board में आपको दिखेगा यह सब नया board है ठीक है मैं और भी नया board दिखाता हूँ 910 generation का board ले लोगो का यह 910 generation 10 generation i5 का board है देखो कैसे फूटा है ठीक है PCH इसका structure कैसा है यह इसका DC jack है इधर पर देख लो DC jack के बाद एक fuse एक filter ठीक है यह सब छोड़ना होगा आपको यह सब आपको of course okay होना चाहिए इधर पहला MOSFET इधर पर second MOSFET फूरा समय light देदेता हूँ इधर पर fuse इधर पर एक coil इसके बाद fast MOSFET second MOSFET यह हमारा current sensor current sensor से पूरा board हमारा power distribute करेगा और इधर पर जो load switch है वो है यह point पर यह देखो इसका load switch ठीक है इनपूट इनपूट आउटपूट आउटपूट ठीक है और यह तो नया board है नया board में 19 generation में आपको एक से ज्यादा मिल सकता है load switch यह तो एक लगा हुआ है हम लोग देख लेंगे all load switch किधर पर है क्या हो सकता है नहीं भी हो सकता है में देखना होगा ठीक है तो मैं तो इधर पर देख रहा हूं और तो नहीं देख सकता हूं तो most probably हमारा इस board में conversion on नहीं है वह एक ही point से conversion हो रहा है इधर पर भी देख लो देखो इधर पर एक starting oscillator है 32 kHz का और मैंने जब बताया PCH इसका system power के इसको मिल जाएगा तब clock frequency start करेगा और पूरा motherboard में clock distribute होगा उसका clock समरेगा यह 24 kHz का हमारा megahertz और यह kHz में नहीं यह megahertz में 24 kHz का हमारा Christian ठीक है तो यह तो हो गया हमारा newer generation ठीक है तो ऐसा देखने को मिलेगा आपका load switch जो IC based है conversion के लिए लगा हुआ अभी आपका input मिलेगा coil के साथ connected output मिलेगा कोई IC भागरा के साथ connected input को भी आपको shotting के लिए चेक करना है आपको भी output को भी आपको shotting के लिए चेक करना है तो और एक board ले ले लेता हूँ यह Sony का motherboard है यह old generation का motherboard है तो इसका थोरा structure यह PC चूठा आ गया है ठीक है यह i3 है third generation ठीक है इसके साथ Nvidia का ही IC लगा है कोई बात नहीं ठीक है scrap है तो actually यह scrap मेरा है ठीक है exactly मेरा motherboard है यह यह मेरा motherboard डेड़ हुआ है हमारा PC खराप हो गया था इसका ठीक है तो बहुत 2010 में खरीदा था 10-12 में ठीक है 42,000 में और यह laptop चाला 2022 तक 23 में यह खराप हो गया ठीक है 23 और 22 में तो यह बहुत कुछ दे चुका है हमें AKIO दे चुका है MOSFET बगरा दे चुका है ठीक है तो इसका अगर आप देखोगे ठीक है तो यह board old है इसमें conversion एक अलग तरह से मिलता है ठीक है पहले तो input देख लो यह DC jack है DC jack के बाद एक diode है यह ग्राउंड में रखा यह PP कर रहा है ठीक है यह ground से यह देखो connector इसका मतलब यह जो हमारा क्या बोलते है यह जो डायोड है यह शौट की डायोड है connected to ground और वीजी सी ठीक है उसे शौट की नहीं सौरी सौरी मैं क्या बताना हूं शौट की डायोड यह है जेना डायोड होगे अगर इधर पे आप 20 वोल्ट से ज्यादा देदो 24-25 वोल्ट यह शौट होके पूरा वोल्टेज को ग्राउंड में धकेल देगा ठीक है तो यह पहला मॉस्पेट यह दूसरा मॉस्पेट यह एक बीक लिए शौट करोगे कोई भी आपकर लो यह आपका दो मॉस्पेट एक कोई उधर साइड कोई ना कोई ।राइबर मिलेगा इधर से मैंने कैपासिटर भी उतारा हुआ है देखो इंपूट में भी पारा है ठीक है जो यह 19 वोल्ट स्प्रेट कर गया मदर बूड में इस ब हुआ जो क्रिस्चल है वो है और यह जो है यह 25 मिगाहट्स का हमारा जो पूरा मदर बोड के लिए फ्रिक्वेंसी बनाता है उसका हमारा क्रिस्चल से ठीक बड़ हो इस बौर्ड में आपको मैं कन्वेर्शन दिखा रहा हो देख्वो इधर पर यस गो मौकूर्ट नूट दिख रहा है यह हमारा करवशन मौरश्ट से सिंगल सिंगल मौस्वेट इंडिविजुली काम करेगा फिर से देखो इधर पे रान लेबल का जो मैंने इधर पे लिखा था सस 1.5 बोल सस का पावर और 1.5 बोल रान का पावर ठीक है रैम का पावर रैम लेबल का पावर रान में हो और सस में हो यह कंट्रोल हो रहा है यह मॉस्पेट से ठीक है यह मॉ बोल्टेज लो चैनल होगा पी चैनल होगा तो इंपूट से वोल्टेज कम आना चाहिए तो इधर पे तो इंपूट ही देर वाल्ट है 18 volt, सॉरी, यह in channel होगा, तो आप लोग को मैं दिखा देता हूँ, कौन सा साइट source dot drain है, देखो, एक नमबर, दू नमबर, तीन नमबर, connected, चान नमबर भी connected, इसका मतलब, चार open connected का मतलब क्या है इसका ये side drain है source के side देख ले थे इसके साथ ये connected नहीं है इसके मतलब second वाले के साथ third and fourth connected है तो इसका तीन ये एग, दो, तीन connected इधर पे चार connected और ये हमारा gate ये gate हमारा को एक high voltage से connected होगा 15 और 16 फोल्ड वो भी जो हमारा board है ये हमारा sony का mother board में हमारा ये 3-5 का section है ये 3-5 का section में ये some diode लगा होता है ये transistor नहीं है PD PD करके लिखा हुआ है मैंने ये board को डाइगनॉस्टिंग किया था ना इसलिए मैं सब कुछ जानता हूँ इसके बारे में 15 बोल्ड बनाता है और 15-60 फोल्ड डायरेक्ली चलायाता है इसका gate में और हमारा run sus level का जो भी power supply है देखो वैसा छोटा tiny IC जिसना मैंने इधर पर दिखाया इधर पर जो tiny IC दिखाया वो IC आपको ये सब motherboard में नहीं मिलेगा ये older generation का motherboard है तो आप अगर देखोगे तो आपको जस्ट इधर पर दो single MOSFET दिख रहा है ये तो हमारा bios IC है ये dual dual सभी MOSFET है ये एक fan controlling regulator है ये भी dual dual है इस MOSFET के लिए इधर पर भी dual dual है तो और कोई भी conversion नहीं है sometime दिखा जाता है मैं आपको दिखाता हूँ आ है ये अपको देखना होगा ये जह चोटा फूटा ये चोटा फूटा जो आई सी है ये वी conversion है ये इधर पर भी conversion है सबस्ता कांवरोड्ट सबस्तंगे मैं इंधका दिखा देता हु कंदर पर conversion है ये छोटा bear इसा देखता हूँआ हमारा end-gate है यह हमारा इधर पर है इधर पर एक है ठीक है यह एक end-gate होता है ठीक है ऐसा देखता हुआ एक धर पर तीन इधर पर दो पिन ठीक है और एक दिखता है और भी छोटा package में वह है यह ओके यह यह सभी आईसी से इधर पर यह एंगेट है आप इसका पार्ट नमर नोट डाउन कर लो डी एजीरो एच के नाइन इंबी आपको अगर स्किमेटिक नहीं मिल रहा है मुझसे मांग लो तो देखो यह CPU बाफर रिसेट बना रहा होगा U16 ठीक है CPU बाफर रिसेट U16 और U18 ठीक है और इधर पर भी एक है यह है U15 यह भी कोई ना कोई ऐसा ही end gate का controlling हो रहा है इधर पर एक है PQ22 यह conversion है आप देखो PQ27 यह conversion है और मैंने इधर पर भी बताया RAM का conversion 1.5 का तो यह है अब का PQ11 इधर पर भी conversion है तो जो भी ऐसा conversions है आप देखना है motherboard में अभी का motherboard में क्या होता है मैंने recently एक video नहीं बना सकता था बिखोज कस्टुमर के एकदम सुभा दिया था तो साम को उन्हें डेलिवर करना था इसके लिए मैं वीडियो नहीं बना सकता था उसका जो क्या बोलते हैं उसका जो कस्टुमर ने जो बताया वह बोर्ड ओन हो रहा है बाट बोर्ड में पावर लाइट जल रहा है बाट बोर्ड में और इस्प्लै तो उन्होंने की तेरपे दिखा या था उन्होंने बोला क्या था यह आयो था वी सी आयो राइट वी सी आयो तो ऐसा लोट स्पीश के अनेक्टेट था ओके बाडल नमबर मैं बता देता हूं वह बोल्ड नमबर था इले हाइफेन इले हाइफेन अडी सेबेन जिरो फोर पी उसका मैंने याद है उसका यूफोर यूफाइव और के लिए लगा हुआ अपका मॉस्ट था ठीक है लोसरी ड्राइवर आईशी था ठीक है तो उसका ड्राइवर आईवर आईशी सब कुछ में इन्पूट आउटपूट में वोल्टेज मन रहा था इन्पूट आपूट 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 मैंने ऐसे चेक करते करते जा रहा बन रहा था एक जगह आके वह आयो का सप्लाई इंपूट में बन रहा था वन भूल्ट और उसके आयो विसी सी आयो भी 1.1 वोल्ट है तो वो कनवर्ट नहीं हो रहा था तो मैंने जब देखा उसका जो लोट स्वीच है वही खाराव हो चुका था प्रॉपल ली उसका क्या व प्रॉपलेम आता है को बनता नहीं दिखता है तो को जब बनने रहा है बहुत लोग फिर जाते ओर आइसी पर तो को राइसी पर भिरने के कोई जरूरत नहीं आप उसका रिक्वैटमेंट चेक करो को और को एक्टिवेट करने के लिए को और का मिनिमाम जो कोई ना कोई supply देख दिखेगा जो मेसिंग है तो उसमें heat दिया गया था फिर भी वो CPU बज गया है मैंने वो replace करते ही आपका motherboard स्टार्ट हो गया और आपका display भगर भी बन गया ठीक है तो इससे आपको धियान रखना है तो मैंने everything दिखा दिया आपको तो आपका जो यह आपक सीरीज था आपका जो voltage का sequence था यह आपका complete है अभी ठीक है और इस वोल्ट यह वीडियो में आपको दो चीज में बता रहा हूं ठीक है यह आपको बहुत ध्यान रखना है एक है वी इन का section जो आपका बहुत खराब होता है बहुत लोग फस्ते हो अगर आपका requirement है वी इन प और बहुत एक important चीज है वह है तीन पाच का section ठीक है मैंने इधर पे बहुत सारा बोल्ट में मैंने दिखाया यह बूर्ड में भी देख लो यह बूर्ट में मैंने दिखाया इधर पी तीन पाच का जो section है वो धर पे ल्डी योज होगा और यह जो छोटा-चोटा कैपसिटर से इधर पे ल्डी योज होगा ठीक है और हमारा यह जो हमारा मॉस्वेट है यह स्विचिंग कराने के बाद हमारा इधर पे 2 कोयल और यह कैपसिटर पे हमारा final output voltage होगा कोईल का S0 का फोल्टे तो यह इधर पे भी हमारा बहुत लोग फस्ते हैं जो तीन पाच सेक्षन बना नहीं सकते हैं ठीक है तो आपको यह देखना होगा सम्टाइम इन पाच बनता है सम्टाइम नहीं बनता है ऐसा भी जो रिजन है उसका भी रिजन है आगर आपका लोट स् का सेक्षन में प्रॉब्लेम आता है ठीक है भाई तो वीडियो यही था थैंक यू फॉर वाचिंग आइस आई थिंग आपको वीडियो अच्छा लागी ठीक है मैंने जो आज आज आपको सिखाया है वो थोड़ा सा आप टाइम दो इसके उपर यह कम्प्लिकेटिट चीज है लेपटप रिपेरिंग इजी नहीं है बड़ अगर थोड़ा सा टाइम देके वीडियो को दो बार मिनिममम वाच कर लोगे तो अब ज़रूर इसे सीख सकते हो ठीक है तो मैं क्या करूंगा इधर पर ही करता हूँ ठीक है जिससे जो पूरा वीडियो देखेगा उसका नमबर पेज़ है यह टीन नमबर पेज इसके विहाब पर शार नमबर पेज़ है ठीक है उसके बाद यहजन फ। इधर से लिकालु हो रहा है जबर हो रहा कोर तो बन गया बट़ कोर का GFX नहीं बन रहा है उसका reasons ठीक है 4-5 ये 6 ठीक है और इधर से 7 नंबर से triggering का जो sequence है उसे मैंने लिखा है ठीक है 7 ये 8 दिखो मैंने कितना page आपके लिए write down किया 9 page इतना पर आई तो मैं college में जाथ था तभी करता था ठीक है अब तो ये सब नहीं करता हूँ मेरा पुरा गला बैड गया है बगबग करते करते ठीक है आपसे क्या बताओ मैं तो thank you for watching guys अगर आपका कोई भी queries है आप जरूर मुझे comment करो video को थोड़ा time दो video को थोड़ा देखो आपको जरूर याद समझ में आएगा कोई भी question है कोई भी queries है कोई भी आपका doubt है तो आप जरूर comment करो मुझे comment में लिखो यह doubt हो रहा है तो मैं फिर से उस topic को जो भी जगा पे जो भी question से उसको लेकर बैड जाओंगा और उसका answer करोंगा ठीक है और अगर आपको भी in का कैसे भी in work करता है और कैसे आपका तीन पांच का section work करता है यह आपको अगर जानना है तो अब जरूर मेरा आप comment करो मैं आपको समझा दूंगा प्राइब जाओंगा